आठवां पाठ, काबुलीवाला, पृष्ठ संख्या बयालीस से पचास तक। अब सुनिए कहानी काबुलीवाला। सहसा मेरी पाँच वर्ष की लाडली बेटी मिनी अगड़म बगड़म का खेल छोड़कर खिड़की की तरफ़ भागी और ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगी, काबुली वाले, ओ काबुली वाले। मैं इस समय उपन्यास लिख रहा था। नायक नायिका को लेकर अंधेरी रात में जेल की ऊँची खिड़की से नीचे बहती नदी के जल में कूद रहा था। घटना वहीं रुक गई। सोचने लगा, मेरी बेटी कितनी चंचल और बातूनी है। अभी कुछ पल पहले वह मेरे पैरों के पास बैठी खेल रही थी कि अचानक उसे यह क्या सूझी। मिनी के इस काम से मुझे अचरज तो नहीं हुआ, पर परेशानी ज़रूर महसूस हुई। मैंने सोचा, बस अब पीठ पर झोली लिए काबुलीवाला आ खड़ा होगा। मेरा सत्रहवां अध्याय अब पूरा नहीं हो सकता। ज्यों ही काबुली वाले ने हंसकर मुँह फेरा और मेरे घर की ओर आने लगा, त्यों ही वह घर के अंदर भाग आई। उसके मन में एक झूठा विश्वास था कि काबुलीवाला अपनी झोली में उसी की तरह के दो चार चुराए गए बच्चे छिपाए रहता है। इधर काबुलीवाला आकर मुस्कुराता हुआ मुझे सलाम करके खड़ा हो गया। आदमी को घर पर बुलाकर कुछ न खरीदना अच्छा नहीं लगता, इसलिए उससे कुछ खरीदा। दो चार बातें हुई, पता चला उसका नाम रहमत था। अंत में उठकर चलते समय उसने पूछा, बाबू, तुम्हारी लड़की कहाँ गई? मैंने मिनी के डर को पूरी तरह खत्म करने के लिए उसे भीतर से बुलवा लिया। वह मुझसे सटकर काबुली वाले के चेहरे और झोली की ओर शक भरी नज़र से देखती हुई खड़ी रही। काबुली उसे झोली के अंदर से कुछ सूखे मेवे निकालकर देने लगा, पर वह लेने को किसी तरह राज़ी नहीं हुई। दुगने डर से मेरे घुटने से सटकर रह गई।
कुछ दिन बाद एक दिन सवेरे किसी काम से घर से बाहर जाते समय देखा कि मेरी नन्ही बेटी दरवाजे के पास बेंच के ऊपर बैठी अपनी बेसिर पैर की बातें कर रही है। काबुलीवाला उसके पैरों के पास बैठा मुस्कुराता हुआ सुन रहा है। वह बीच-बीच में मिनी की बातों पर अपनी राय भी बताता जाता है। मिनी को अपने पाँच साल के जीवन में पिता के अलावा ऐसा धीरज रखकर उसकी बातों को सुनने वाला कभी नहीं मिला था। मैंने यह भी देखा कि उसका छोटा आंचल बादाम किशमिश से भरा था। मैंने काबुली वाले से कहा, उसे यह सब क्यों दिया? अब फिर मत देना। मैंने जेब से एक अठन्नी निकालकर उसको दे दी। काबुली वाले ने अठन्नी मुझसे लेकर अपने झोले में रख ली। घर लौटकर आया तो देखा कि उस अठन्नी को लेकर पूरा झगड़ा मचा हुआ है। मिनी की माँ उससे पूछ रही थी, तुझे यह अठन्नी कहाँ मिली? मिनी कह रही थी, काबुली वाले ने दी, मैंने मांगी नहीं थी, उसने खुद दे दी। मैंने मिनी की माँ को समझाया और मिनी को बाहर ले गया। पता चला कि इस दौरान काबुली वाले ने लगभग रोज आकर मिनी को पिस्ता बादाम देकर उसके नन्हे दिल का विश्वास पा लिया है। वे आपस में दोस्त बन गए हैं। दोनों में कुछ बंधी हुई बातें और हँसी मज़ाक चलते। काबुली रहमत को देखते ही मेरी बेटी हँसते हुए पूछती, काबुली वाले, तुम्हारी झोली में क्या है? रहमत हँसते हुए उत्तर देता, हाथी। मतलब उसकी झोली में हाथी है। इस बात से दोनों खूब हँसते। उनमें एक और हँसी भरी बात चलती थी। रहमत मिनी से कहता, मिनी, तुम क्या ससुराल कभी नहीं जाओगी? ससुराल का मतलब नहीं समझने के कारण मिनी उलटकर पूछती, तुम ससुराल जाओगे? रहमत ससुर के लिए खूब मोटा घूसा तान कर कहता, मैं ससुर को मारूँगा।
सुनकर मिनी ससुर नाम के किसी अनजाने जीव की पिटी पिटाई हालत के बारे में सोचकर खूब हंसती। मुझमें देश विदेश घूमने की इच्छा है, लेकिन अपने कमरे से बाहर निकलते ही घबराहट होने लगती है। इसलिए सुबह अपने कमरे में मेज के सामने बैठकर इस काबुली के साथ बातचीत करने से बाहर घूमने का काफ़ी काम हो जाता है। वह टूटी फूटी बंगला में अपने देश की बातें कहता है और उसकी तस्वीरें मेरी आँखों के सामने आ जाती हैं। लेकिन मिनी की माँ बहुत शक्की स्वभाव की महिला थी। रहमत काबुली वाले पर उन्हें भरोसा नहीं था। उन्होंने मुझसे बार बार उस पर खास तौर से नज़र रखने के लिए प्रार्थना की। उनके शक को हंसकर उड़ा देने पर उन्होंने कई सवाल किए। क्या कभी किसी के बच्चे चोरी नहीं जाते? एक लंबे चौड़े काबुली के लिए एक छोटे से बच्चे को चुरा ले जाना क्या बिल्कुल नामुमकिन है? मुझे मानना पड़ा कि ये बातें नामुमकिन नहीं हैं। लेकिन मैं इस कारण भले मानस रहमत को घर आने से मना नहीं कर सकता था। हर वर्ष माघ के महीने के बीचों बीच रहमत अपने देश चला जाता। इस समय वह अपना सारा उधार रुपया वसूल करने में जुटा रहता। लेकिन फिर भी एक बार वह मिनी से ज़रूर मिल जाता। जिस दिन सुबह समय नहीं मिलता तो शाम को आ पहुँचता। कभी-कभी अंधेरे कमरे में उसे बैठा देखकर सचमुच भय सा लगता। लेकिन जब उन दोनों की भोली भाली बातें सुनता तो हृदय प्रसन्नता से भर उठता। एक दिन सवेरे मैं अपने कमरे में बैठा पढ़ रहा था। तभी सड़क पर बड़े ज़ोर का हल्ला सुनाई पड़ा। आँख उठाई तो देखा दो पहरे वाले अपने रहमत को बांधे लिए आ रहे हैं। उसके पीछे तमाशबीन लड़कों की टोली चली आ रही है। रहमत के शरीर और कपड़ों पर खून के दाग हैं। एक पहरे वाले के हाथ में खून से सना छुरा है। मैंने बाहर आकर पहरे वालों को रोककर पूछा, मामला क्या है?
मालूम हुआ कि हमारे एक पड़ोसी ने रामपुरी चादर के लिए रहमत से कुछ रुपया उधार लिया था। उसने झूठ बोलकर रुपया उधार लिया था तथा रुपया देने से इनकार कर दिया और इसी बात को लेकर कहा सुनी करते करते रहमत ने उसके छुरा भोंक दिया। रहमत उस झूठे आदमी को तरह तरह की गालियाँ दे रहा था। तभी काबुली वाले, ओ काबुली वाले, पुकारती हुई मिनी घर से बाहर निकल आई। पलक मारते रहमत का चेहरा आनंद से खिल उठा। उसके कंधे पर आज झोली नहीं थी, इसलिए उसके बारे में कुछ पूछा नहीं जा सकता था। मिनी ने छूटते ही उससे पूछा, तुम ससुराल जाओगे? रहमत ने हंसकर कहा, वहीं जा रहा हूँ। मिनी को उसका जवाब हँसी भरा नहीं लगा। वह हाथ दिखाकर बोला, ससुर को मारता, पर क्या करूँ, हाथ बंधे हैं। छुरा मारने के अपराध में रहमत को कई वर्ष की जेल हो गई। मैं उसकी बात करीब करीब भूल गया। मिनी भी उसे जल्दी भूल गई। धीरे धीरे उसके नए मित्र बनते गए। उम्र बढ़ने के साथ एक एक करके सखियाँ जुटने लगीं। मेरे साथ भी अब वह पहले जैसी बातचीत नहीं करती। मैंने तो उसके साथ एक प्रकार की कुट्टी कर ली थी। बहुत सुहावनी सुबह थी। आज मेरे घर में शहनाई बज उठी थी। उसके स्वर मेरे हृदय को अंदर से रुला रहे थे। मेरी लाडली बेटी मुझसे विदा होने जा रही थी। आज मेरी मिनी का विवाह था। सवेरे से ही विवाह की तैयारियाँ हो रही थीं। मैं बाहर के कमरे में बैठा हिसाब देख रहा था। तभी रहमत आकर सलाम करके खड़ा हो गया। मैं पहले उसे पहचान नहीं सका। उसके पास ना वह झोली थी, ना उसके वे लंबे बाल, शरीर भी कमज़ोर हो गया था। आखिर उसकी हँसी देखकर उसे पहचाना। मैंने कहा, क्यों रे रहमत, कब छूटा? उसने कहा, कल शाम को जेल से छूटा हूँ। बात सुनकर कानों में जैसे खटका हुआ।
आज के शुभ दिन यह आदमी यहाँ से चला जाता तो अच्छा होता। मैंने उससे कहा, आज हमारे घर में एक काम है, मुझे बहुत से काम करने हैं, आज तुम जाओ। बात सुनते ही वह चल दिया और दरवाजे के पास पहुंचकर बोला, क्या एक बार मुन्नी को नहीं देख सकूँगा? शायद उसे विश्वास था, मिनी अब भी वैसी ही होगी। नन्ही सी बच्ची जो पहले की तरह ही काबुली वाले कहती हुई दौड़ी आएगी, बच्चों जैसी हँसी भरी बातें करेगी। वह पहले की तरह उसके लिए किसी से मांग चांग कर एक डिब्बा अंगूर और किशमिश बादाम लाया था। मैंने कहा, आज घर में काम है, वह किसी से मिल नहीं सकेगी। वह दुखी मन से सलाम बाबू कहकर दरवाजे के बाहर चला गया। मुझे अपने मन में न जाने कैसा एक दर्द महसूस हुआ। सोचा उसे वापस बुलवा लूँ। तभी देखा वह खुद लौटा आ रहा है। पास आकर बोला, ये अंगूर और थोड़े से किशमिश बादाम मुन्नी के लिए लाया था, दे दीजिएगा। उन्हें लेकर जब मैं दाम देने लगा तो वह मेरा हाथ पकड़कर बोला, मुझे पैसा मत दीजिए बाबू। जिस तरह तुम्हारी एक लड़की है, उसी तरह देश में मेरी भी एक लड़की है। मैं उसी का चेहरा याद करके तुम्हारी मुन्नी के लिए थोड़ी मेवा लेकर आया हूँ, सौदा करने नहीं। यह कहते हुए उसने अपने कुर्ते में कहीं छाती के पास से मैले कागज़ का एक टुकड़ा निकाला और बहुत सावधानी से उसकी तह खोलकर मेरी टेबल पर बिछा दिया। देखा, कागज़ पर किसी नन्हे हाथ की छाप थी। फ़ोटो नहीं, रंगों से बना चित्र नहीं। प्यारी बिटिया के हाथ में थोड़ी सी कालिख लगाकर कागज़ के ऊपर उसकी छाप ले ली गई थी। अपनी प्यारी बिटिया के हाथ की इसी यादगार को सीने से लगाए रहमत कलकत्ते की सड़कों पर मेवा बेचने आता। मानो उस सुंदर, कोमल नन्ही बच्ची के हाथ की छुअन भर उसके हृदय में अमृत की धारा बहाती रहती।
देखकर मेरी आँखें छलछला आईं। उस समय मैंने समझा कि जो वह है, वही मैं हूँ। वह भी पिता है, मैं भी पिता हूँ। मैंने उसी समय मिनी को भीतर से बुलवाया। शादी की लाल साड़ी पहने, माथे पर चंदन लगाए, बहुवेश में मिनी लज्जा से मेरे पास आकर खड़ी हो गई। उसको देखकर काबुलीवाला सक पका गया। अपनी पुरानी बातचीत नहीं जमा पाया। अंत में हंसकर बोला, मुन्नी, तू ससुराल जाएगी? रहमत का प्रश्न सुनकर लज्जा से लाल होकर मिनी मुँह फेर कर खड़ी हो गई। मुझे काबुली वाले और मिनी की पहली भेंट याद हो आई और मैं कुछ दुखी हो उठा। मिनी के चले जाने पर गहरी सांस लेकर रहमत ज़मीन पर बैठ गया। अचानक उसकी समझ में साफ़ आ गया। इस बीच उसकी बेटी भी इसी तरह बड़ी हो गई होगी। इन आठ वर्षों में उस पर क्या बीती होगी, यह भी भला कोई जानता है। उसका चेहरा दुख और चिंता से भर उठा। मैंने एक नोट निकालकर उसे देते हुए कहा, रहमत, तुम अपनी लड़की के पास अपने देश लौट जाओ। तुम्हारा मिलन सुख मेरी मिनी का कल्याण करे। लेखक रविंद्रनाथ टैगोर। अभ्यास, शब्दार्थ, चंचल, नटखट, तमाशबीन, तमाशा देखने वाले, अचरज, हैरानी, आश्चर्य, नामुमकिन, असंभव, सौदा, वह चीज़ जो बाज़ार से खरीदी जाए, माल, एक, बार बार बोलो, क, मिनी ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगी। ख, मिनी एक शक भरी नज़र से देखती हुई खड़ी रही। ग, शरीर भी कमज़ोर हो गया था। घ, काबुली वाला दरवाजे के पास खड़ा हो गया। न, कागज़ पर किसी नन्हे हाथ की छाप थी।
दो, पढ़ो और समझो। क, नायक, नायिका। ख, बालक, बालिका। ग, गायक, गायिका। घ, लेखक, लेखिका। ण, सेवक, सेविका। तीन, पाठ संबंधी प्रश्न। क, मिनी को ऐसा क्यों लगता था कि काबुलीवाला अपनी झोली में चुराए हुए बच्चों को छिपाए हुए है? ख, मिनी की काबुली वाले से मित्रता क्यों हो गई? ग, काबुलीवाला हमेशा पैसे क्यों लौटा देता था? घ, वर्षों बाद मिनी के पिता ने काबुली वाले को उसकी किस बात से पहचान लिया? चार, सोचो और जवाब दो। क, रहमत ने एक धोखेबाज आदमी को छुरा मार दिया। अगर तुम रहमत की जगह होते तो क्या करते? ख, मिनी की माँ रहमत पर नज़र रखना चाहती थी, परंतु पिता रहमत को मना नहीं कर पाते थे। तुम्हारे विचार में कौन सही था और क्यों? ग, मान लो तुम मिनी हो, अब अपनी कहानी पूरी कक्षा को सुनाओ। घ, तुम इस वाक्य को अपनी भाषा में कैसे कहोगे? पलक झपकाते ही रहमत का चेहरा आनंद से खिल उठा। पाँच, सही मिलान करो। क, बेसिर पैर। ख, पलक झपकते ही। ग, बंधी हुई बातें। घ, बात चलना। ण, मुँह फेरना। इन शब्दों का इन शब्दों से मिलान करो। तुरंत, बिना मतलब की, चेहरा सामने से हटा लेना। निश्चित बातें, अर्थात एक ही तरह की बातचीत। बात शुरू होना। छह, शब्द जाल। काबुलीवाला मेवे बेचता था। हम कुछ मेवों के नाम बता रहे हैं और साथ ही एक शब्द जाल भी। उन्हें इस शब्द जाल में ढूंढो। ये संज्ञा हैं। इसकी विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण होते हैं। उसे भी सोचकर लिखो। क, पिस्ता, ख, छुआरा, ग, बादाम, घ, काजू।
ण, किशमिश, च, अखरोट। शब्द जाल इस तरह से है। मैं इसे बाएँ से दाएँ पढ़ूँगा। पहली पंक्ति में का, जू, का, पि, का। दूसरी पंक्ति की, बा, दा, मी, छु। तीसरी पंक्ति श, पी, स्ता, टा, आ। चौथी पंक्ति मी, श, रो, आ, रा। पांचवी पंक्ति श, अ, ख, रो, ट। छठी पंक्ति छु, बा, दा, म, जू। सात, घूमना फिरना। काबुलीवाला के साथ बातचीत करने से बाहर जाने का काम हो जाता है। मिनी के पिता का ऐसा कहना बताता है कि वह काबुली से बात करके बाहर के देश दुनिया के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेता था। आज इसके अलावा और किन-किन साधनों से देश विदेश के बारे में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। सूची बनाओ। आठ, देखो, समझो और करो। यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं। पहले खाने में घड़ा, दूसरे में सीढ़ी, तीसरे में सांप, चौथे में मुखौटा, पांचवें में पगड़ी, छठे में कमीज, सातवें में मोर, आठवें में चूहा, नौवें में गिलास, दसवें में झंडा। क, पहले खाने में घड़ा है। ख, तीसरे खाने में रिक्त स्थान है। ग, पांचवें खाने में पगड़ी है। घ, दसवें खाने में रिक्त स्थान है। ण, रिक्त स्थान खाने में कुर्ता है। च, नौवें खाने में रिक्त स्थान है। छ, रिक्त स्थान खाने में चूहा है। ज, दूसरे खाने में रिक्त स्थान है। झ, रिक्त स्थान खाने में रिक्त स्थान है। यह हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। न, रिक्त स्थान खाने में रिक्त स्थान है। इसे चेहरे पर लगाते हैं। नौ, इन शब्दों को देखो।
बेटी, खिड़की, रहमत, काबुलीवाला, झोली, नायक, पैर, जेल, बच्चा। ये संज्ञा है। इनकी विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। तुम्हें इनके साथ जो भी विशेषण ठीक लगे, उसे लगाकर वाक्य बनाओ।